आवाज़ सुन के आपको पता चल गया होगा कि हमारा ये नाश्ता कितना क्रिस्पी बना है और दो से तीन घंटे बाद भी ये ऐसा ही क्रिस्पी बना रहेगा। तो आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ पोहे और आलू में से बनने वाले झटपट से ये नए नाश्ते की recipe.
Hello friends, kitchen craft recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
मैंने अभी यहाँ पर डेढ़ कप भर के पोहा लिया है। हम आलू पोहा बनाते हैं, उसमें जो पोहे का इस्तेमाल करते हैं ये वही है, आप नायलॉन पोहा भी ले सकते हैं। तो एक बाउल ले लेंगे और उसके ऊपर छलनी रखेंगे और उसमें पानी डालेंगे। तो दो से तीन मिनट के लिए हमें पोहे को भिगो कर रखना है। तो छलनी के ऊपर इस तरह से जब आप पोहे रख देते हैं तो पानी उसके अंदर ही रहता है और दो से तीन मिनट में बहुत ही आसानी से ये नरम भी हो जाता है। इतनी क्वांटिटी में से आप पंद्रह से अठारह पीस बनाकर तैयार कर सकते हो। और ये नाश्ता ऐसा है कि अगर आपके पास टाइम है तो आप बनाकर इसे फ्रीज में रख दीजिए, तो हफ्ता भर तक आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो दो से तीन मिनट हम इस तरह से इसे पानी में छोड़ देंगे। दो से तीन मिनट अभी हो चुके हैं, तो इस तरह से छलनी को हम उठा लेंगे तो सारा पानी इसके अंदर से निकल जाएगा। तो अब आप इसे एक अलग बाउल के ऊपर छोड़ दें ताकि एक्स्ट्रा जो भी पानी इसके अंदर है वो निकल जाए। तो दो से तीन मिनट अगर आप पानी में इस तरह से रखते हैं तो आपके जो पोहे वो बहुत ही नरम हो जाएंगे। और अब इसे हम छोड़ देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। तो तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। देखिए पोहे अच्छी तरह से भीग गए हैं। अब इसे क्रिस्पी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पाँच से छह ब्रेड ली है। जब भी आप घर में सैंडविच वगैरह बनाते हैं तो इस तरह से थोड़ी सी ब्रेड बच जाती है, तो आप ये नाश्ता ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो ब्रेड के हम क्रम्स तैयार कर लेंगे। तो ब्रेड को क्या करेंगे, हाथों से तोड़ के मिक्सर जार में हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ब्रेड के पैकेट में ऊपर नीचे का जो ब्रेड आता है जो हम खाने में इस्तेमाल में नहीं लेते हैं वो भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने वो भी ले लिया है। तो अब इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए हमारे बहुत ही बढ़िया से ब्रेड क्रम्ब तैयार हो गए हैं। अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो थोड़ी देर इसे रोस्ट कर दीजिए नॉन स्टिक के ऊपर, तो फ्रीज में आप इसे एक महीना तक बहुत आसानी से स्टोर भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने तीन उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबाल कर एक घंटा पहले ही मैंने इसे रख दिया था ताकि उसके अंदर कोई भी मॉइस्चर है ना तो वो कम हो जाए। अब बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आए उसके लिए हम क्या करेंगे, आलू को कद्दूकस करेंगे ताकि हमारा ये जो नाश्ता है ना उसका टेक्सचर बहुत बढ़िया आए। तो आज हम बना रहे हैं आलू और पोहे का बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी सा कटलेट।
तो आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे। आलू को उबाल कर आप तुरंत इस्तेमाल में ना लें, क्योंकि उस समय पर उसमें मॉइस्चर रहता है, तो फिर हमें इसके अंदर कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा ज़्यादा डालना पड़ेगा। तो बाकी दोनों आलू को भी हम कद्दूकस कर लेंगे। अब डालेंगे तीन टेबलस्पून भर के इसके अंदर कॉर्नफ्लोर, ताकि बहुत बढ़िया सी बाइंडिंग आ जाए। अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है घर में तो आप सूजी ले लीजिए बारीक वाली, और बारीक वाली सूजी भी नहीं है तो आप सूजी को मिक्सर जार में चलाकर बारीक कर लीजिए। यहाँ पर मैंने आधा कप उबले हुए मटर लिए हैं। आप सब्जी अपने पसंद के हिसाब से कोई भी डाल सकते हो, गाजर डाल सकते हो, फ्रेंच बीन डाल सकते हो। थोड़ा सा कूटा हुआ अदरक ले लेंगे और दो हरी मिर्चें जिसे मैंने कट कर लिया है। इसमें हम लाल मिर्च भी डालने वाले हैं, तो तीखा आपको जितना पसंद हो ना उसके हिसाब से आप डालें। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और डेढ़ टीस्पून इसके अंदर हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मैंने जो हरी मिर्चें ली थी वो ज़्यादा तीखी वाली नहीं है। नमक स्वाद के हिसाब से डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ टीस्पून भर के नमक डाल दिया है। नमक आप अपने हिसाब से डालिए। एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। अगर नहीं है तो आप थोड़ा सा पाव भाजी मसाला भी इसमें डाल सकते हैं, या फिर किचन किंग मसाला डाल दीजिए। अगर आपको पसंद है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा आमचूर डाल सकते हैं और थोड़ी सी चीनी, लेकिन यहाँ पर मैंने कुछ भी नहीं डाला है। आमचूर भी नहीं डाला है, चीनी भी नहीं डाली है। अब पोहे इसके अंदर हम मिक्स कर लेंगे। तो अगर आप डेढ़ कप पोहे ले रहे हैं तो आपको तीन बड़ी साइज के उबले हुए आलू चाहिए। ये इसका सिंपल सा मेजरमेंट है, यानी कि आप जितने आलू ले रहे हैं उससे आधी क्वांटिटी में आप पोहा ले लीजिए। अगर आपके घर में किटी पार्टी है या फिर बच्चों की बर्थडे पार्टी है तो आप इस तरह का स्नैक पहले से ही तैयार करके रख सकते हैं। इसको किस तरह से स्टोर करना है वो भी मैं आगे आपको बताती हूँ। बच्चों को जो रेडीमेड मकैन्स आते हैं ना वो खाना बहुत पसंद होता है, तो आप इस तरह से कटलेट बना के रख दीजिए। कटलेट में भी आप अंदर से चीज़ डाल के भी बना सकते हैं, तो बच्चों को और भी पसंद आएगा। तो बाहर का रेडीमेड जो फ्रोज़न फूड आता है उससे तो अच्छा है कि आप घर पर ही इनके लिए कुछ इस तरह से बनाकर तैयार कर लें। तो देखिए अच्छे से अभी मिक्स हो गया है। हाथों में हम तेल लगा देंगे ताकि हाथों में हमारा चिपके नहीं। आप चाहे तो पानी वाला हाथ भी कर सकते हैं। अब इसकी हम एक टिक्की जैसा बना लेंगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, इसे सिलेंड्रिकल शेप दे सकते हैं या फिर आप ओवल शेप देके इसके अंदर टूथपिक या फिर जो स्टिक आती है आइसक्रीम वाली वो लगा के एक कॉर्न जैसा शेप भी बना सकते हैं। लेकिन ये आसान तरीका है टिक्की बनाने का, और किनारों के ऊपर जो क्रैक्स आती है ना उसे भी हम मिलाते जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, बहुत ही क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने तीन टेबलस्पून भर के मैदा लिया है और तीन टेबलस्पून यहाँ पर मैंने चावल का आटा लिया है। थोड़ा सा इसके अंदर हम काला नमक डालेंगे और पानी डालकर इसकी एक स्लरी तैयार कर लेंगे, जो न ज़्यादा मोटी होगी न ज़्यादा पतली होगी। तो इससे क्या होगा कि हमारी ऊपर की जो लेयर है ना कटलेट की, बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी हम कटलेट बनाते हैं तो जब गर्म रहती है तब तो काफ़ी क्रिस्पी रहती है, लेकिन ठंडी होने के बाद वो नरम हो जाती है। तो अगर आप इस तरह से बनाएंगे ना तो कभी भी आपकी कटलेट नरम नहीं होगी, चाहे तीन चार घंटे हो जाए लेकिन फिर भी वो क्रिस्पी रहेगी। तो देखिए इस तरह की स्लरी मैंने तैयार कर ली है। अब क्या करेंगे कि हमने जो ब्रेड क्रम्स बना के रखे थे ना वो लेंगे। एक पेटीज को हमें लेना है और इसे स्लरी में हमें डिप करना है। स्लरी में डिप करने से बहुत ही बढ़िया सा कोटिंग हो जाएगा और फिर जब ब्रेड क्रम्स उसके ऊपर हम लगाएंगे ना तो आसानी से वो स्टिक हो जाएंगे। तो इसे डिप करने के लिए आप फॉक यानी कि कांटे चम्मच इस्तेमाल कीजिए तो आपके हाथ बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे, यानी स्लरी वाले नहीं होंगे। अब इसे ब्रेड क्रम्स के ऊपर रख दीजिए और अच्छे से कोट कर लीजिए। तो देखा कितना आसान है इसे बनाना, और क्रिस्पी तो इतना बनेगा कि आप कहेंगे कि काश आपने ये रेसिपी पहले हमें क्यों नहीं बताई। तो देखिए बहुत ही बढ़िया से मैंने इसे चारों ओर कोट कर लिया है। हाथों से हम हल्का सा इसे प्रेस कर लेंगे। तो इस तरह से सारे कटलेट है ना उसे हम पहले तैयार कर लेते हैं। अब अगर आप इसे तुरंत ही इस्तेमाल में लेना चाहते हैं तो पंद्रह मिनट के लिए इसे फ्रीज में छोड़ दें ताकि बढ़िया से ये सेट हो जाए। आप चाहे तो ऐसे भी अभी इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन फ्रीज में रखकर फ्राई करेंगे तो बड़ा रिजल्ट मिलेगा। अगर स्टोर करना चाहते हैं तो एयर टाइट कंटेनर ले लीजिए। इसमें इस तरह का बेकिंग पेपर बिछा दीजिए, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। या फिर नहीं है तो आप डब्बे के नीचे वाले हिस्से पर तेल से थोड़ा सा चिकना कर लीजिए ताकि ये नीचे स्टिक ना हो, क्योंकि जब आप इसे फ्रीजर में रखेंगे जहाँ पर हम बर्फ जमाते हैं तो वो हो सकता है कि स्टिक हो जाए हमारे एयर टाइट कंटेनर में। इसके लिए हम इस तरह का बेकिंग पेपर रख देते हैं। तो आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो हफ्ते दस दिन तक ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता है। तो अगर आपके पास समय है तो आप पहले से ही इसे बनाकर रख सकते हैं और जब भी आपको खाने का मन हो तुरंत फटाफट निकालिए और गर्मा-गर्म तेल में इसे फ्राई कर लीजिए। थोड़े से कटलेट को आपको मैं फ्राई करके बताती हूँ। फ्राई करने के लिए तेल आपको अच्छे से पहले गर्म कर लेना है, फिर गैस की फ्लेम को मीडियम और हाई के बीच में रखेंगे और इसे फ्राई करेंगे। अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो जैसे मैंने दिखाया उस तरह से आप स्टोर कर दीजिए, या फिर तुरंत इसे फ्राई करना चाहते हैं तो पंद्रह मिनट फ्रीज में छोड़ दीजिए, उसके बाद इसे फ्राई कीजिए तो बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा।
तुरंत ही इसे ना पलटे, थोड़ा सा इसे फ्राई होने दें। जब ये हल्का सा फ्राई हो जाए तब आप इसे पलटें और फिर उलटते पलटते हुए चार से पाँच मिनट के लिए इसे फ्राई होने दें। तो दोस्तों, ये cutlet recipe आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए अभी तक आपने मेरे चैनल kitchen kraft recipe को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें।